If alpha beta are eccentric angles of end points of a focal chord of the ellipse this and x square by a square plus y square by b square equal to 1, then tan alpha by 2 into tan beta by 2 is equal to, इसका वैल्यू बताना है। देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि दो पॉइंट है जो किसी focal chord का एंड पॉइंट है। तो ये मान लीजिए कोई focal chord का एंड पॉइंट है और जिसका eccentric एंगल अल्फा और बीटा। तो अगर ellipse ये है x square by a square plus y square by b square equal to 1, तो इस पर हम लोग पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट लेते हैं a cos theta comma b sine theta, ये इसका पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट लेते हैं। तो थीटा होता है eccentric एंगल। अब क्वेश्चन में दिया हुआ कि ये जो दोनों पॉइंट है, ये दोनों पॉइंट का eccentric एंगल है अल्फा एंड बीटा, तो इसका हम लोग पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट ले सकते हैं। एक का कोऑर्डिनेट हो जाएगा a cos alpha comma b sine alpha, और दूसरा जो पॉइंट है इसका पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट बीटा के टर्म में होगा, तो ये होगा a cos beta comma b sine beta, ये होगा। तो पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट मिल गया। अब ये फोकस से पास करें तो फोकस का कोऑर्डिनेट है a e, 0, ठीक है, ये भी लिख दिए। अब हम लोग इक्वेशन लिखते हैं इस कॉर्ड का, कॉर्ड का नाम है, चलो PQ लिख दिए, ये फोकस है S, तो PQ का इक्वेशन लिखते हैं। तो PQ का इक्वेशन फाइंड करने के लिए पहले स्लोप फाइंड करेंगे, है ना, स्लोप ऑफ PQ ये होगा y2 minus y1 by x2 minus x1, ये होगा b sine alpha minus b sine beta by और a cos alpha minus a cos beta, ठीक है, ये हो गया स्लोप। तो b common लेते हैं, नीचे से a common लेंगे, ऊपर होगा sine alpha minus sine beta, तो sine alpha minus sine beta है तो उसको हम ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला लगाएंगे, तो ये होगा 2 cos alpha plus beta by 2 into sine alpha minus beta by 2, ये होगा। और नीचे में cos alpha minus cos beta है, तो ये होगा minus 2 of sine alpha plus beta by 2 into sine alpha minus beta by 2, ये होता है ना ट्रिग्नोमेट्रिक फार्मूला। अब ये जो cos sine alpha minus beta by 2 sine alpha minus beta by 2 cancel हो जाएगा और ये 2 और 2 भी कट जाएगा, तो स्लोप आ जाएगा minus of b by a और cos alpha plus beta by 2 और नीचे में होगा sine alpha plus beta by 2। Okay, तो ये स्लोप मिल गया। अब इक्वेशन लिखते हैं, तो इस लाइन का इक्वेशन लिखने के लिए ये P का पॉइंट लेते हैं, कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, या तो P का या Q का। तो P का पॉइंट लेते हैं और PQ का इक्वेशन लिखते हैं। इक्वेशन हो जाएगा y minus b sine alpha equal to slope है minus b by a cos of alpha plus beta by 2 by sine of alpha plus beta by 2 into x minus a cos alpha, है ना। ये हो जाएगा इस PQ का इक्वेशन। अब इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हैं, तो ये जो डिवाइड में है ना sine alpha plus beta by 2, ये इधर जाएगा और ये जो b है ना b, वो b divide में आएगा, ठीक है। तो कितना होगा देखो, sine alpha plus beta by 2 into y by b होगा, ठीक है। और यहाँ पे होगा कितना, ये b जब डिवाइड में b कटेगा तो माइनस ऑफ ये होगा sine alpha into sine alpha plus beta by 2 equal to में यहाँ माइनस एक्स बाई ए होगा और हो जाएगा cos alpha plus beta by 2, और ये माइनस और ये माइनस ये होगा प्लस, और ए बाई ए कटेगा तो यहाँ पे होगा cos alpha into cos alpha plus beta by 2, ये होगा ना। अब देखो ये जो एक्स वाला टर्म है उसको लेफ्ट साइड ले आते हैं और ये जो टर्म है sine alpha sine alpha plus beta by 2 ये इसको राइट साइड ले जाते हैं, तो ये इक्वेशन बन जाएगा x by a cos alpha plus beta by 2 और वाई वाला टर्म प्लस में है ना तो plus y by b into sine alpha plus beta by 2 ये होगा। और ये जो टर्म है ये राइट साइड आ जाएगा, राइट साइड आएगा तो क्या होगा देखो cos alpha plus beta by 2 और ये माइनस है ना तो ये प्लस हो जाएगा sine alpha into sine alpha plus beta by 2 ये होगा। अब देखो ये जो टर्म है लेफ्ट साइड ये तो ऐसे ही रह जाएगा x by a into cos alpha plus beta by 2 plus और y by b sine alpha plus beta by 2। और देखो cos A cos B plus sine A sine B, cos A minus B होता है, cos alpha minus alpha by 2 plus beta by 2, तो ये होगा alpha minus beta by 2 ये बन जाएगा, ठीक है। ये इक्वेशन हो गया PQ chord का। अब देखो क्वेश्चन में दिया हुआ कि ये जो कॉर्ड PQ है ये फोकस से पास कर रहा है, तो फोकस का कोऑर्डिनेट है AE, 0, तो AE, 0 इसमें सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं कि फोकस है AE, 0, focus है AE, 0 और ये जो कॉर्ड है ये focal chord है, है ना। देख लो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि alpha beta standing angle of the end point of focal chord, focal chord focus से पास करेगा। हम लोग को फाइंड करना है tan alpha by 2 into tan beta by 2, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो फोकस से पास करा तो x में रखते हैं ए, y में रखते हैं 0, तो ए रखेंगे तो ए बाई ए सिर्फ ई बचेगा ना, तो e cos alpha plus beta by 2 y में 0, ये खत्म हो गया। और यहाँ पे हो जाएगा cos of alpha minus beta by 2। यहाँ से हम लिखेंगे cos of alpha minus beta by 2 by cos of alpha plus beta by 2, ये इक्वल टू में ई हो जाएगा, है ना, ये डिवाइड में लिया है। अब देखो यहाँ पे हम लोग लगाते हैं componendo and dividendo, applying componendo and dividendo, ये क्या होता है देखो, तो ई के नीचे में कुछ नहीं है, मतलब ई बाई 1 होगा, है ना। अब कंपोनेंडो डिविडेंडो लगाते हैं तो देखो क्या होता है, समझ में आ जाएगा। Cos alpha minus beta by 2 plus करेंगे डिनोमिनेटर वाला, मतलब cos alpha plus beta by 2, एक बार प्लस करेंगे। अब यही दोनों को अगर माइनस करना, मतलब न्यूमरेटर माइनस डिनोमिनेटर, तो cos alpha minus beta by 2 minus cos alpha plus beta by 2, ये होगा। सिमिलरली इस साइड भी करना है, e plus 1 by e minus 1 होगा, है ना। अब देखो जब इसको सॉल्व करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूला लगाएंगे cos c plus cos d, तो cos alpha minus beta by 2 plus cos alpha plus beta by 2, तो ये होगा 2 cos c plus d by 2, तो ये होगा 2 cos alpha by 2 into cos beta by 2, ये होगा। और नीचे में कितना होगा, नीचे ये होगा 2 sine alpha by 2 into sine beta by 2, और इधर में हो गया e plus 1 by e minus 1, ठीक है। यहाँ से 2 और 2 कटेगा। देखो cos ऊपर नीचे साइन, तो cos alpha by 2 by sine alpha by 2, तो ये होगा 1 by tan alpha by 2, और ये होगा 1 by tan beta by 2, ठीक है। और ये होगा e plus 1 by e minus 1। इसका रेसिप्रोकल कर देंगे, जब इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो ये होगा tan alpha by 2 into tan beta by 2, this equal to, इसको भी रेसिप्रोकल करेंगे तो e minus 1 by e plus 1, तो यही वैल्यू होगा tan alpha by 2 into tan beta by 2 का। यही हम लोग को फाइंड करना था कि tan alpha by 2 into tan beta by 2 का वैल्यू क्या होगा। देखो then tan alpha by 2 into tan beta by 2 is equal to, ये हो जाएगा e minus 1 by e plus 1, okay.